बिस्मिल्लाइ रहमान रहीम आज हम साइकने बारेजी चैप्टर नंबर 15 यानि जो पहला चैप्टर है होमिस्टेसिस उसके अंदर थर्मो रेगुलेशन के बारे में पढ़ेंगे ठीक है हमें आज के लेक्चरी के अंदर थर्मो रेगुलेशन इनिमल्स और प्लांट्स दोनों के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले हमें मालूम होना चाहिए कि थर्मो रेगुलेशन क्या होता है से पहले हम एक दफा इसके बारे में पढ़ चुके हैं क्या आपको उसके बारे में आइडिया होना चाहिए सो थर्मो किसे का था हमने balancing of body temperature ठीक है यानि body temperature को balance में रखना balancing of body temperature ठीक है और यह homeostasis का ही हिस्सा यानि कहलें कि internal environment को protect करने का ही नाम या आपने यानि internal environment यानि इंटर्नल जो temperature है body का उसको maintain करना होता है बाहरी temperature चेंज होगा लेकिन body temperature को जो maintain करने का आमल है उसे हम thermoregulation कहते हैं सब्सक्राइब जो normal temperature होता है ना लाइक अगर मैं यहां पर ड्रा करूं सो एक तरफ cooler temperature होता है फिर बीच में normal temperature के रिए जाती है देन सुरी एक तरफ hotter फिर एकदम cooler temperature स्टार्ट हो जाता है सब्सक्राइब जो यह यालो लाइन यह क्या बतारी के temperature बहुत ज्यादा हाई है और जो ब्लू लाइन है के चीज बतारी के temperature बहुत ज्यादा लो है लाइक किस तरह एक्जेंपल है मसमा हीमन बाडी है हीमन बाडी के जाए टमडिशे जोन से है वह आल्मोस्ट रहता है बिट्वीन कहलें के थर्टी सिक्स सोरी इदर थर्टी एट आएगा थर्टी एट टू थर्टी सिक्स टिग्री सेंटिग्रेट ठीक है यह हाटर होता जाएगा इस तरफ लाइक इस वन सभी केंदर आडप्टेशन होना जरूरी है मत्रों कहां हाडर बाडि केंदर क्या हाडर concert कि हेवियर लोगयी एक या क्या दोनलों टंographers एक स्ट्रीम यह यहं हम एक केस पढ़ते हैं कि जब इसका टंबरिचर जाद है लाइक ये सन है तो इसकी बहुता हीट आ रही है सो इस टैम ये टंबरिचर क्या करेगा सबसे पहले तो इसमें जनरल सा फिनोमेन है जो हम पहले पढ़ चुके हैं कि जो रूट्स है लाइक दे अब्जाब वाटर ठी इस सारे को हमने क्या का था ट्रांस्पारेशन ठीक है वाटर की अब्जाब्शन से लेकर फिर उसके एरिल पार वहां से एवापरेट होगा इसको हमने किसका नाम दिया था ट्रांस्पारेशन सो ट्रांस्पारेशन एवापरेशन से क्या होगी कूलिंग जनरीट होगी ठीक सो यह कुलिंग सेंसेशन प्रड्यूस करेगा सब्सक्राइब इसके लावा अगर टंपरिचर बहुत दा हीट अपो जाए लाइक अगर टंपरिचर बढ़ते बढ़ते लाइक फॉर्टी फाइव से अबव चला जाए फॉर्टी फाइव डिग्र संटिकेड तो उसके बाद फ स्पैस्यल प्रोटीन जैंज न हम हीट शॉक को तो हैट कहते हैं हीट शॉक की लाइट चरड़ तो हीट तो कर लिए होगे तो ही टी के अगेनस्ट त्रंसपरेशन गर जादा और विए टेंपरेचर बने थे ख्वारत्त도 है लागार जाता है इन हाई टमप्रेचर क्या साइड एफेक्ट होता है कि इंजाइम जों से वो डी नेचर होंगे आप आपको पता नहीं कि इंजाइम्स प्रोटीन्स होती है और ज्यादा टमपरिचर पर वो डी नेचर हो जाते हैं अपना फंक्शन लूज कर देते हैं ठीक है सो यह तो हो गया हाण टमप्रेचर के लिए अब हम आएंगे किया कूल टमप्रेचर के लिए क्या होता है सबसे पहले आपको पता होना है जो कूल टमप्रेचर होता है ना like in cool टमप्रेचर या in low temperatures यह किसको इफेक्ट करेगा अगेन के ये जो प्लाजमा प्रोटीन्स होती है या प्लाजमा मेंब्रेन प्रोटीन्स होती है उनको एफेक्ट करेगा ठीक है प्रोटीन्स को एफेक्ट करता है प्रोटीन्स और एफेक्टिड और इसके लावा ये क्रिस्टल फर्मेशन कर लेता है जिस तरह आइस के क्रिस् सब्सक्राइब करते हैं तो इसके अगेंस प्लांट बाड़ी क्या करती है कि एक तो सबसे पहली बात है कि प्लांट बाड़ी इस हार्ड प्लांट और हार्ड ठीक है उनके पास सेल वाल होती है इनके दो इंप्लेट सेप्स सबसे पहलेकि वो अन्साट्चरेट को अन्साट्रेटी एसिड्स के अबिलिटी होते है beth के यह क्याले कि पिजिए एच्वेयर को इनके तुछी आन्सब्सम्सक्राइड कर चैनल बाड़ले सब सहब संहरा निहीं काफिया अगर गेज है वो इनके स्ट्रक्ट्टिर को डिस्टर्ब नहीं होने दिस वैसे किसे हैं जिसके अंदर डबल वान्ड रो ठीक है यह गेसा मिस्टी का वैसे टापिक है तो उसमें नहीं जाएंगे हैं इसके लावा जो दूसरा इसके अबिलिटी होती है कि यह जो साइटो प्लाजम की स्लूड कंपोजीशन होती है ठीक है स्लूड स्लूड कंपोजीशन ओफ साइटो प्लाजम इसको वो चेंज करती है ठीक है यहनी चेंज कर लाता है प्लाज़ सो उसके चेंज करने से क्या होता है कि यह दोनों जूसर फंक्शन करें चेंदी आं सिर्वाइब नोड़ के हैं के सुपर कूल इंवार्मेंट के अंदर भी यह सर्वाइव कर सकते हैं ठीक है यह यह दोनों जो से फंक्शन के आंसे फैटी एसीड की यह कंसेट्रेशन को इंक्रीज करेगा और दूसरा इसको ने स्लूट कंपोजिशन जो है साइट प्लाजम की वह भी चेंज करेगा वह इस के लावा एक चीज और आपके जहन में होने चीए मसलां आर्थ का स्ट्रक्श्र आपको मालूम है लाइक दिस आर्थ ठीक है थोड़ा सा ओवल सा होता है सब्सक्राइब आप इसके चंटर से एक्वएटर पास करती है जो संट्र लाइन है इडिस मोर हाट अज़िका है यहां पर इन्वार्मेंट जाधर होगा और जो जो हम आगए पोलर रीजिन पर जाएंगे जो इन्वार्मेंट के बड़ आगे पर जो यहां के लिय जाएंग वोल डॉन होना शुरू हो जैगा यहाँ पर इएवन आइस होती है ठीक हैं के आमको आइस मिलेके सब्सक्राइं जो इस रिजन के टमपरिचर यह एक्स्ट्रीम लो लो है टमप्रेचर ठीक है जी रहे में जो इस रिजन पको आएंगे यह जो डाइजन अंपीच में है को इस एरिया में नजर आएंगे घृचि कहां पे ना ज़ाधा के टंबरेशर ना कम टंबरेशर ठीक है कि जाहतर लाइट के जहां पर जाहा पर आपको जाधा फॉरस नजर आएंगे अब अर्फ बिश्चा कह लें के इस्ट्राइट यह नक्षा होथा वह उता कर देख तो वज़ा क्या थी क्योंकि यहाँ पे संवाइट जादा होती है और जोम्ध कम होते हैं और यहां पर सेंड बीच में आती ही जहां पर बारे में पढ़ने से पहले हम पहले देखते हैं कि हीट ट्रांसफर कैसे होती है हीट ट्रांसफर के हाओ एन एनिमल बारी गेट हीट और लेट सपोज यहां पर साथ है ठीक है नहीं है अर्थ का ग्राउंड है ओपर ठीक है और आप इस पे खड़े में आसवी ठीक है यह अब का पस हीट कहां कहां से आएगी लाइक सबसे परहे तो सन होगा सन की रेडियेशन के जरी ही है आपके पास हीट आएगी वहरी सिंपल यह तो आपको भी मालूल चाहिए जो सूरज की दूप है उसमें गर्मी होती है तापिष होती है इसके लावा कुछ रीडियेशन जोंसे वो प्राउम अर्थ आती है है ठीक है यह इंफर रेड रेड ल से दंफारेड ठ solids कर दिए क्याया किंद कस् taken को यह लाइता इसे मिद्स क्याँ रिद्सेशिह के राफ कि फ्ल्म होने के पाद आप तक पहुंचता है अब यह डारेक्ट झाहिए यह उन्हाद से दीना खंळ घ hack और कुछ थर्म लेडियेशन होती हैं यह फिर कुछ धिर खंण की खुद बना टी कुछ रिडिएशन यह स्मायल कराँ है तो इस बाड़ी के अंदर से बनेंगी लाइक दिस बाड़ी हम दो इस मैं पर लिख लिख हूं यह उसे हम कहते हैं मैटाबॉलिक हीड ठीक है यह आपके बाड़ी के नर भी हैं वहत है कैमिकल रेक्शन हो रही होते हैं उसके जरीए जो हीट प्रड्यूस होगी वह मैटाबॉलिक हीट होगी ठीक है जाहिए बात है आपके अंदर भी तो आपके बास चार पॉसिबल वेज होगे जिसके जरह से हीट ट्रांसफर हो रही है अगर हम इसे काउंट करें सबसे पहले कों से है डारेक्ट सानलाइट फिर रिफ्लेक्सिट सब्सक्राइट जो दुसरे टकरा के टू इंफ्लेक्ट सब्सक्राइट फिर एंड मेटाबॉलिक हीट जो के बाड़ी के इससलफ जनेट हो रही है तो यह फूर पॉसिबल वेज़न जिसके जरीए से हीट गें हो रही है आप हम देखेंगे के इस हीट गेंड के अगेंस्ट बाड़ी क्या रिस्पॉंस जनेट करती है खास पर एनिमल्स की बाड़ी सो अब हम देखते हैं क्या क्या होता है मसला हम थोड़ा से साइट पर जाते हैं अब बाड़ी हीट रिसीव कर रही है सही अब इस तरह हम जो एनिमल्स की बाड़ी इससे दो किसमें डिवाइड कर द काँ थरम्स में बाड़ी जिसको ये से हीट हो रही है ऑगर इसके अगेंस्ट अपना टंपरेचर वो चेंज नहीं करता आपना टंपरेचर वो चेंज नहीं इसके क्या एग्जैंपल मसलन फ्राग देखाएं अपने मैंडक जिसे का जाता है ठीक है फ्राग जो उनसे है अच्छी सी बंगे कि इसे लगता निया बन दियेगी तो जो फ्राग है कि ठीक है फ्रॉग इस फ्राइड एक्जाम्पल के तो पर फ्राओ है तो नहीं लेकिन 25 आप सोच अलये हैं स्राइड कि फ्राइड फ्राओ2 अब्सक्राइड अब जिए चाहिए और पोई कलो थर्म में आता है किस तरह हम साबिद किस तरह करेंगे पोई कलो थर्म में बैसिकली जब बाहर टमप्रिटर जों से ना बहुत जादा हीटब होता है like अब टू 40 डिक्रीश करेंज पोड़ जब टमप्रेचर बड़ीज होता है like तक होगा 37-38 कहलें कि फूर्टी के जोन से है चले हम कहलें थर्टी-एट इसका डिप्रेटर इसका डिप्रेटर जोन से चला जाएगा थे थोड़ी बहुत चेंजिंग होती है लेकिन बहुत जादा पॉर्टी दो रोत एक उसे हम किसे कहेंगे पॉर्कृलो थेर्म्स इसकी ग्जम्बल में क्या कर आ जाता है इसमें रैप्टाइल जाते हैं एक तो एक्जम्बलो रैप्टाइल जिस तरह फ्राग वोगयारा है फीशिय जो अब आइस में रहेगी ने फिशी जो ढर्फ में रहती हैं उसका temperature बहुत जादा लोगा जो गरम पानी में रहेंगी उसका temperature ज्यादा होगा से फिशीज भी अपना temperature में नहीं करते हैं और इस तरह और भी वर्टीब्रेट्स हैं जो देर बाडी टंप्रेचर को चेंज नहीं करते हैं विद रिस्पेक्ट टू है इन्वाइर्मेंट के लिहाद से वह अपने जो अगर हम देखें यहां पे टंपर्परीचर में ज्यादा भी ज्यादा सिम्पल सा इस के अगन्स कहो हम झराफ नदा नदर आ रहागे इस वेकिश में जयादा में लोगिया। इसो अगर तंपरिचर कं है इसके एंस्ट मांस को पूर चेंज गर देते हूं लाइक क्To अगर तंपरिचर कम है तंपरिच्र अलमोस उसी के ईटाइज ऑगर ज्यादा है त्हों में जाँए तसना में ज़्ञार sorta जब कि यह जो हमने परामेटर पढ़ा है लाइकिए इसके तरह चीन्जिस बहुत जादा आरही हैं सही सो जिसका temperature change नहीं हो रहा है environment के सब्सक्राइब है निवारमेट में लो है थो उसका भी लो है उसे हम poiklo therms कहा देंगे और जो अपना temperature maintain करेंगे उन्हें हम homeo therms कहाँगे यह मैंने सारा गंद लगा दिया सो एक्षिल ग्राफ की शक्कर ऐसे थी ठीक है होमियो थर्म्स और पॉइकलो थर्म्स सो यह आप कहलेंगे टंपरेचर बेसिस के पर हमने एनिमल्स की क्लासिफिकेशन कर दिया ओके यह तो सिंपल था ठीक है लेकिन फिर बाद में प्राब्लम क्या आया साइंटिस जो स्टेडिस कर रहे थे टंपरेचर चिंजिस को बसला हम फ्राग का केस उठाते हैं था अब क्या है थोड़ा बहुत हीट जन रेट या फिर यह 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 तोड़ा प्रन वहरे थे कर रहे थे कुछ ऐसे जो बिल्कुल नहीं करते ठीक है तो इन चीज़ों को इस चीज़ों पर फरक डालने के लिए फिर हमें तीन डेफिनेशन बनाने पड़ी है अब जो माडरन कंसेप्ट है ना आप कहलेंगे थर्मो डेगुलेशन के बेसिस के अपर वो तीन किसम के एक इसमें आता है इंडो थरम इंडो थरम दो बहुत सिंपल है कि वो और निसम जो कि कहलें कि अपना टमप्रेचर मेंटेन कर सकते हैं अपना टमप्रेचर मेंटेन करने यानि बेक एन मेंटेन बारी थंपरेचर बाई मैटाबोलिजम ठीक है बाडी के अंदर जो रेक्शन हो रहे हो उन्हीं के जरीए अपना टंपरेचर मेंटेन करेंगे जो हमने मसलें यहाँ पे जो कहलें के सिंपल जो हमने होमियो थर्म्स पढ़े थे न दे आर जस्ट लाइक इंडर फ्र्मस यह थो एक जैसी डेफिनिशन थ्विनिशन है प्र इन्होंने अगे जो कहलें गे इनकी दो ब्रांच्ट है एक्टो थरम्स ठीक है एक्टो थरम्स कहलेंके ये अपना बाड़ी टंप्टर रेडिक नि करते हैं लेकिन इनके बिलीटी होती है ठीक है देखे हैं इनके बिलीटी मुझूद होगी लेकिन यह बिलीटी बहुत लो लेवल की होगी ठीक है धीक Пrains contain या कहले कि low-level metabolics metabolic heat changes ठीक है इस हीट फ्रॉम स्राउंडिंग कि अपने इर्भ गिर्द से यह कहलें कि हीट को अब्सार्ब करेंगे ठीक है यह यह नहीं यह सैकिंड टमनालोजी में आगे और फिर जो इंफीबियंज बगारा थे फिश इंफीबियंज जिसे फ्राग बगारा होते हैं रप्टाइज जिसे कहल रप्टाइज के टेगरी में डाल सकते हैं वोस्ट वर्टीब्रेट कहलें मोस्ट वर्टीब्रेट इस के अंदर आज जेंगे जो लो लेवल मेटबॉलिक हीट जनरेट करते हैं ठीक है इनका बाड़ी टमपरिचर वैरी करेगा लाग यहां पर जो अमने ग्राफ में पड़ है इन्होंने है है बाड़े ओहर है थीकहआ के वहारने क्हारेट रच अंदली Town आज़ने का नेमतर है नहीं हौना थीक्लेश से हां कि यह क्यांट है रचाने के मृर्ट फॉर्ब्रांट किसमों से लिकार्प गशा है है ability to regulate temperature यह विर उसी रिफ्च याइन नहीं विवोले बट दो नथए थिप सरस्के नहीं करते हैं एस की लगशंक्ता हमिंग बहुत होता है हमिंग बहुत है हम सके यह इसे दो घालोधिऑ और second was homeotherms ठीक है पोईकुलोथरम कोई सा था जिनके बाड़ी टंपरेटर जो उनसे है वो चेंज नहीं करता विद रिस्पेक्ट व इन्वार्मेंट से जो इन्वार्मेंट का टंपरेचर होगा वो ही उनके बाड़ी का टंपरेचर रहता है इसमें रेप्टाइल फिशी वर्टिबेर्स और पोलर वगारा रिजन्स पर जो और निमस होते हैं से फिर दूसरा होमियो थर्म्स था होमियो थर्म्स मैं यहां पर लिखना भूल गया पर सब्सेंड क्लास क्या थी होमियो थर्म्स किया था कि जो रागुलेट करते हैं बाड़ी थर्म्स राक्राइन तेर बाड़ी टेंपरेश हैं फिर हमने ग्राफ भी डिसक्स किया था कि लाइक यह पोगलो फोगार बाहर का अगर बाहर का टमपरिचर कम हैं तो बादी खान्परिचर तो बाहर का यह यह श्युक्त नार्फिकल रिगार के ने रहेगा ठीक है यह इसकी तवरेशि़व यहां पर मैंने डिफाइन करें तरह यह अपना बाडी टमपरिश्म के जरीए यह अपना बाडी टमपरिश्र को एक लिमिट के अंदर रखते हैं जबकि जो पॉकलो तरह से उनको हमने दो कैटेगरीस के अंदर मुजीद डिवाइड कर दिया जिसमें एक एक्टो थरम्स है ज मैमल्स है जिसना हीमन बींग्स हैं और बड्स गहरा आ जाते हैं ठीक अब जबके एक्टो थरम्स में जों सा हैं फिशिस एंफिवर वर्टीपलेट्स वह लास्में हेट्रो थरम्स कों से हैं जिनके अदर अबिलिटी है कि वो टमुछे रागुलेट कर सकते हैं लेकिन वो इसे जैंपल में बैट समगेंगर सब्सक्राइब तक करेंगे आगले अगले अगले लेक्षर के अंदर हम देखेंगे कि जो एनिमस त्मपरिटर्टर किस तरह करते हैं नियुक्त अड़ाप्टेशन क्या थी तो आज के लेक्षर के नहीं ज्याद प्लांट को फोकस किए शु जाए जिसके कोलिंग होगी अगर टमपरिटर इसके लाव आए हीट शाख प्रोटीन से सैकेंड स्टेप्ट यह ट्रांस्परेशन फस्त प्रियॉर्टि होती है और अगर टमपरिटर बहु साधा हो जाए लाए फोर्टिफाइव तक सलाए जाए तो हीट शाख प्रोटीन् जाए और इन्धायं को दिनेचर होने से बचाती है और नुकसान किता है के एड HI TEMPTU इन्जाइनस दिनेचर हो जाते हैं पर अगर प्लांट मोस्टली लॉप अगर फिर भी जिस तरह को चोटे प्लांट सो थे उनके अंदर फिर कुछ मेकनेशम होता है लाइक वे अनसे इस थे त्रीक है उनका लावल ज्यादा कर देता हैं अंसे अमराज इनके डबल वांड होता है थे कहीं इसके अंदर डबल बांड पाए जाता है डबल यह फिर ट्रिपल बांड भी होता है यह दोनों अन्साइशेशन की निशानी है के अर्थ में यह उपर पोलर रिजन जहां पर एक्स्ट्रीम लोग है फिर जो बीच में एक्वेटर है यहां पर बहुत जादा हाई टंबरेचर है प्रफिर फिर अप्छिपल लाइट पर पढ़ने के बाद आपके पास आएगी फिर इंफारेड तर्मल रेडियेशन होगी जो बार्ड इसमें आर्थ में से आपकी बार्डी में ट्रांसवर होगी और लास्फ फॉर्ट वर्ट वास्ट जाएगी जो आपकी बाड़ी खुद हीट जनेरेट करेगी सब्सक्राइए हीट सोर्स ही जिसके अगेंज हम आगे मैगनेजम पढ़ेंगे किस तरह हीमन बाड़ी या फिर एक एनिमल की बाड़ी रेगुलेट करते है टापरिचर को सो आज के चेप्टर में हमने यहां तक ही पढ़ना झाल को झाल झाल झाल